लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें आईए भगवान बद्री विशाल कस्मरण करें पवनमंद सुगंद शीतल एममंदिर शोबितम पवनमंद सुगंद शीतल एममंदिर शोबितम निकट गंगाबात निरमल बद्रिनात विश्वंबरम शीपद्रिनात विश्वंबरम शेश सुमिरन करत निषतिन करत ध्यान महेश्वरम शीवेद प्रम्मा करत स्थूति पद्रिनात विश्वंबरम शीपद्रिनात विश्वंबरम इंद्रचंद्रकुबेरतिनकरत। धूपदीपनिवेदितम। सिद्धमुनिजनकरत जै जै बद्रिनाथ विश्वंबरं। श्रीवर्द्रिनाथ विश्वंबरं। शक्ति गौरि गडेश शारद नारदमुनि उच्चारणं। योग ध्यान अपार लीला बद्रिनाथ विश्वंबरं। श्रीवर्द्रिनाथ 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 विश्वंबरं। श्रीप द्रिनाथ की परमस्तूती पड़त पाप विनाशनं पोटितीर्थ सुकुन्य सुंतर सहज अतिपल दायकं श्रीप द्रिनाथ विश्मबरं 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 प्रिपर्दिनाद विश्वार्बर भगवान ने अपने कृपालू स्वभाव का परिचे देते हुए अपने समर्पित जनों को अपना आलिंगन प्रदान किया अपना आलिंगन प्रदान किया श्री ठाकुर जी ने हम स्मर्ण करें प्रथम आलिंगन प्राप्त हुआ श्री भरतलाल जी महराज को दूसरा अलिंगन प्राप्त हुआ श्री लखनलाल जी को तीसरा अलिंगन प्राप्त हुआ श्री तुलसीदाश जी को चोथा अलिंगन प्राप्त हुआ श्री सुतिक्ष्न जी महाराज को और पाँचवा अलिंगन प्राप्त हुआ श्री अनुमान जी महाराज को अब आप लोग छटे आलिंगन के बारे में सोचिए पड़ोसी को बताने के आवश्रक्ता है छटा आलिंगन के इनको प्राप्त हुआ वो आप लोग अपने मन में सोचिए मैं उनके बारे में कुछ बातें आप लोगों को बताता हूँ वैसे तो आप सब चतूर हैं सत्संग चतु रहें ज्यान चतु रहें भक्ति में चतु रहें और मानस के सब स्वाध्याई महानु भाव हैं आप सब लो इसलिए आपकी कल्पना में होगा निश्चित रुप से लेकिन फिर भी मेरा मन रखने के लिए सुनिये प्रभुव छटा आलिंगन एक ऐसे महापुरुष को प्राप्त हुआ जिसने आलिंगन छोड़ करके सन्मुक दर्शन की भी मन में कल्पना नहीं की थी ठाकुर जी की कृपा का कुछ पता नहीं थी वो किस पे कब हो जाए कैसे हो जाए क्या पता न जाने कौन सी बातों पे ठाकुर लीज जाते पता नहीं भगवान कौन सी बात पे खुश हो जाते कई बार हम किसी को प्रसन करने का लक्ष लेकर के जो चीज करते हैं उस पर सामने वाला प्रसन नहीं होता और कई बार जब हमारा कोई लक्ष नहीं रहता उनको प्रसन करने का तो सहज में ही किये हुए किसी काम से वे प्रसन हो जाते हैं हमारे पुझे मलुक पीठ वाले महराजी एक कथा सुनाते हैं एक कोई व्यक्ति था बहुत ज्यादा उसके कोई सतकार या बहुत ज्यादा भग्तिया ऐसा कुछ नहीं था और शायद ऐसा ही था कोई पापकर्म में प्रवर्त रहने वाला ही कोई जीव था एक पेड के नीचे सो रहा था उपर से किसी पक्षी ने बीट करी वो उसके माथे पर जा करके ठप से पड़ी और जब माथे पर पड़ी तो वो तिलग जैसी आकरती बन गई उसी समय योग से उसकी मृत्यू निकट आई थी वो मरा तो सही वेकुंट में गया किसी ने पूछा कि महाराज इसने ऐसा क्या सतकार्य क्या भगवान ने का इसने तिलक लगा रखा था बोले वो तो बीट पड़ी थी बोले बीट पड़ी थी लेकिन तिलक की आकरती में थी इसलिए इसकी मुक्ती हो गई इसको बगवान का रखा यह मन गणंत कानी नहीं है क्योंकि मन गणंत हो तो थोड़ा सा और कुछ मसाला इसमें डाला जाए बाकि यह सोचा जा सकता है कि यह कोई से यह कोई सा तुक हुआ मेरे भाईवेन में आपको एक बात बताओं सीधी सीधी जो कल्यान की बात बताते हैं तो कहीं लोगों को पच्चती नहीं तो सीधी सीधी जो कल्यान की बाते हैं कई बार बहुत लोगों को नहीं पच्ती है, क्योंकि इतना असान है कल्यान, यह किसी को समझता ही नहीं है, अरे भाई यह पक्षी ने बीट किया, वो बीट तिलक की आकरती में अंकित हो गया तो उसी पर कल्यान हो गया, प्राणनाद, विश्वास है, विश्वा से मेरे भाई वेहन करुणा निधान महत्माओं की बात शास्त्र के संपुट में होती है वो बिना आधार के नहीं होती है और बाकी महत्मा अपने भाव से भी कुछ कह देता है तो भगवान उसके लिए आधार बना देते कालियन नाग का मरदन ठाकुर जी ने किया आपने सब सुना कालियन नाग का मरदन ठाकुर जी ने किया और फिर भगवान ने कालियन नाग को का कि अब तू जा यहां से तो कालियन नाग ने का कि गरुर जी मेरे को खाने को तैयार बैचे रोज इदर से एक बार चक्कर निकालते हैं अब मैं जैसे ही बार जाओंगा मुझे लपक लेंगे भगवान ने का तु बिल्कुल चिंता मत कर अब वो तेरी तरफ देखेंगे तो आदर से देखेंगे, श्रद्धा से देखेंगे पर अब वो तेरे को खाने की वृत्ती से कूद रिष्टी से तुझे नहीं देखेंगे कालिया नाग ने का माराज ऐसा आपने क्या उनको बता दिया वो ले उनको अब बताने की जरूरत नहीं है अब तुम और गरुड भात्रवरत हो गए हो भाई के जैसे हो गए हो कालिया नाग ने का माराज हम जनम जनम के बहरी हम भाई जैसे कैसे हो गए तब श्री ठाकुर जी ने कहा गरुड के मस्तक पर मैं बैठता हूँ इसलिए उसके माते पर भी मेरा चरण चिन नहें और आज तुमारे मस्तक पर भी मैंने इस्थान लिया तो तुमारे माते पर भी मेरा चरण चिन अंकित हो गया है इस कारण से गरुड अब तुमको अपने से निम्न नहीं अपने समान समझ कर तुमारा आदर करेगा अब तुम और गरुड भाई भाई हो गए क्योंकि दोनों के माते पर छाप एक है बताइए यह चरण चिन है यह जो तिलक का निशान है यह चरण चिन है यह बगवान के चरणों का चिन है और चरण पाउं कहां लगाने पड़ते देखो गाड़ी का सबसे महत्वपूर्ण भाग होता है ब्रेक अगर ब्रेक वाला व्यक्ति सुरक्षित नहीं लेकिन इतने महत्वपूर्ण गाड़ी के भाग को आप हाथ से नहीं दबा सकते पाउं से ही दबाना पड़ता है तो ऐसा कोई नहीं ब्रेक है उसको पाउं से ही दबाना पड़ता है ऐसा ही हमारी भी जो इंद्रियां है इनका ब्रेक माथे में है मस्तिश्क में है दोनों बहों के बीच में जो आग्या चक्र है हमारा वहाँ पर वो अपने इंद्रियों का ब्रेक सिस्टम है लेकिन वहाँ तक अपना पाउं कैसे पहुँचे बताओ जगत में जो गाड़ियां बनती है उसमें ब्रेक नीचे की तरफ होता है अपने रामदी ने ब्रेक उपर बनाए तब यहां उपर तक अपना पाउं नहीं पहुँच सकता और अपना पाउं उपर पहुँचे भी अपना पाँ उपर पहुँचे भी तो भी मेरे भाई बहन हमें नहीं पता कहां ब्रेक लगाना है हम तो चाहते बस गाड़ी स्पीट से चलती रहे हमें ब्रेक लगाने की नहीं सोचती यहां विवेक तो भगवान कोई ध्यान दीजिए गाड़ी को बनाने वाला इन इंद्रियों के निर्माता तो श्री ठाकूर जी है इन इंद्रियों में प्राण तत्व के नाते से रमने वाले तो श्री ठाकूर जी है वो इस जीवन रुपी गाड़ी को जैसा मेंटेन कर सकते जैसा कर सकते वैसा कोई अन्य नहीं कर सकते इसलिए ब्रेक कहा लगाना है केब लगाना है कैसे लगाना है ये भी भगवान ही अच्छे से जानते हैं इसलिए भक्त तिलक का चिन्न करके ऐसा भाव करता है कि मेरी इंद्रियों का जो ब्रेक है मेरे जीवन का जो ब्रेक है वो यहां है और उसके उपर अब ठाकुर जी के चरण आ गए है अब जैसे ही मैं कुछ गलत करूँगा अपने हाप ब्रेक दबेगा गाड़ी रुकेगी और मेरी रक्षा हो जाएगी मेरे भाई बेन ऐसी तिलक की महिमा है इसलिए हरी भक्तों तिलक अपने माथे पर रोज लगाना चाहिए बढ़ा नहीं लगा सको तो कोई बात नहीं एक छोटी सी बिंदी ही लगा लें दोनों बहों के बीच में भाबी जी को भी अच्छा लगेगा उनके जैसी लगाएंगे तो अपना धर्म भी आग्या देता है जिस संप्रदाय में आपको दिक्षा प्राप्त हुई हो बने तो संप्रदाय का तिलक धारण कीजिए उतना न बने आपसे तो कम से कम अपने माथे पर ठाकुर जी के चरणों का प्रशादी चंदन प्रशादी कुम-कुम तो जरूर लगाना चाहिए मेरे भाई बहन जिनके पती देव भगवान के धाम पधार चुके हैं वे भी चंदन का तो तिलक वो भी लगा सकती उसमें कोई वो नहीं है पर मस्तिश का सुन्य किसी को नहीं रखना चाहिए माते पर जरूर कुछ न कुछ धारण करना चाहिए मेरे भाई बहन सौभाग्यवती बहनों को अवश्य अपने मस्तिश कपर सौभाग्य चिन्न धारण करना चाहिए भाईयों को भी अपने धर्म की सेवा के नाते अपने माते पर भगवत, प्रसादी, चंदन, कुम-कुम, कोई भी हो उसका तिलत धारण करना चाहिए प्राणनाथ बात चलती है जब अपना हम हिंदु है हम हिंदु है ऐसा गमंड करते हैं बात चलती है जब ऐसा करते हैं बाकि अपने देनिक दिन चरिया में आप अपने धर्म के लिए क्या करते हैं बताईए अपने वेश को भी हमने कर लिया परदेशियों जैसा अपना आहार भी परदेशियों के जैसा कर लिया खान-पान, खान-पीने का तरीका सब कम से कम कोई न कोई माध्यम से तो अपने धर्म को से जाकृत होगा हम सिर्फ धर्म की चर्चाएं करते रहेंगे लेकिन हमारी क्रियाओं में धर्म नहीं आएगा तो धर्म की सेवा कैसे होगी आज मैं कैसे भक्त को आप सबसे मिलाने जा रहा हूं जिनको छटा अलिंगन प्राप्त हुआ सन्मुक दर्शन होंगे भगवान के क कि कलपना में नहीं था उसको भगवान ने अपने गले लगाया करुणा निधान भगवान को पूछा कि आपको उसमें ऐसी क्या गुण नजर आए ऐसी आपको उसमें क्या बड़ाई नजर आई भगवान ने कहा उसने अपने मूँ से अपनी बड़ाई नहीं करी मुझे उ हम जब भी किसी विशिष्ट व्यक्ति से मिलते हैं तो चेश्टा करते हैं कि बात-बात में हम खुद एक-दो अपनी बड़ाई उनके आगे कर दे। खुद ही अपने मुझसे अपनी एक-दो बड़ाई कर दें मेरे भायदे ऐसा कई लोगों को हमने ऐसा देखा जब भी किसी बड़े आदमी से मिलेंगे अपने से स्रेष्ट अपने से पुजय या अपने से अधिक गुणी या अपने से अधिक प्रभावशाली अपने से अध करते क्रते कि बात करते करते एक-दोवे अपनी बड़ाइए खुद अपने मुझसे कर देंगे हैं वो क्या बोलते उसको बाइओ डेटा बोलते क्या बोलते हैं अपना जो परिचे पुस्तिका होती है परिचे पत्र जो है उसमें मान लो दो चार बातengers करे चूट गई होन् कि हमने अभी ये भी किया था, अभी हमारे ऐसे है, हमारे इतने भक्ते हैं, हमारे ऐसे हैं, हमारे यूँ हैं, को यूँ है, इतने समय तह हम भी रहते हैं, इतना समय हमारे ऐसे हैं, बहुत सारे लोगों को मैं भी देखता हूँ, तो भगवान क्यों राजी हो गए उसके उपर जिनको भगवान ने गले लगाया उन भगत जी के उपर क्यों राजी हो गए उन्हों ने अपने मूँ से अपनी बढ़ाई नी करी दो जन ऐसे हैं रामचरित मानस में जिनके उपर कृपा करने के लिए हनवान जी ने सिफारिश करी दो पात्र ऐसे हैं जिनके उपर मेरवानी करने के लिए हनवान जी ने सिफारिश करी और अभी जिसकी मैं बात करने जा रहा हूँ उसके लिए तो महराज ऐसी स्तिती बन गई थी सब मना करें महराज ये आदमी ठीक नहीं है ये आदमी ठीक नहीं है इसको मत आप करिए इसको आप मत करिये, पर मेरे भाई-बें ध्यान दीजिए, जो बड़े लोग होते हैं, कुछ-कुछ ऐसे महान लोग होते हैं, उनको सला देने वाले तो बहुत होते हैं, बड़ों को सला देने वाले ज़्यादा होते हैं महाराजी, तो जब वो जिनका मैं नाम लेने जा रहा उनको भी जब वो आए तो सब ने का नहीं महाराज ये आत्मी ठीक नहीं है वो ने वो ने बरामदी सब का सुन रहे है भाई सब को साथ ले करके चलना है तो सब की जुनना पड़ता है प्राणनात जो सब को अपने साथ ले कर चलना चाहता है उसको सुनने का अच्छा अभ्याज होना चाहिए उसको सुनने का बहुत अच्छा अभ्याज होना चाहिए कथा सुनने का नहीं सब सुनने का मेरे भाईबेन कोई अच्छा कहे तो वो भी सुनने का बुरा कहे तो वो भी सुनने का सच पूछा जाये तो मेरे भाईबेन आज के समय में जिसको सुनना अच्छे से आता है जो सुनने से अपने आपको छोटा मोटा नहीं मिल मानता वो सब को समाधन दे सकता महाराण किसी ने उल्टा पुल्टा भी बोला तो सुन के लिया महाराज कोई बात मैं बोला तो कोई बात नहीं तो मेरे भाई बेन सुनना आना चाहिए तो राम जी बड़े गुणी है भाई इस विशे में सब की सुन रहे वो कह रहा है ऐसे मत करो वो कह रहा है यू मत करो ऐसे ने करो ऐसे सब की सुन रहे लेकिन श्री हनुमान जी महाराज की तरफ देखा रगुनाच जी ने कि हनुमान क्या कहता है सला तो इनकी मानो महाराज